उधर ऊना पहुँचे केंद्रीय मंत्री Anurag Thakur ने कहा है कि आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतिम कार्यक्रम है और इसमें Amrit Kalash Yatra देश के साढ़े छः लाख गांवों में निकलेगी। तीस करोड़ घरों से मिट्टी लेकर उस गांव में अमृत वाटिका बनेगी और उस मिट्टी को दिल्ली लेकर जाए ले जाया जाएगा और पंच प्रण कर शहीदों को श्रद्धांजलि दी जाएगी और India Gate पर आज़ादी का महोत्सव मेमोरियल बनाया जाएगा।
मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाते हुए अंतिम कार्यक्रम है और इसमें Amrit Kalash Yatra देश के साढ़े छह लाख गांव में निकलेगी। तीस करोड़ घरों से मिट्टी लेकर उस गांव में अमृत वाटिका बनेगी, शिला फलकम लगेगा और उस मिट्टी को ब्लॉक स्तर से होते हुए देश की राजधानी दिल्ली लेकर आएंगे। पंच प्रण की शपथ होगी, मिट्टी को नमन, वीरों का वंदन होगा, स्वतंत्रता सेनानी और शहीदों को उनका सम्मान, उनके परिवारों का सम्मान किया जा रहा है। और जब दिल्ली ये मिट्टी आएगी तो कर्तव्य पथ से लेते हुए India Gate पर इस मिट्टी के माध्यम से एक अमृत वाटिका का निर्माण किया जाएगा और India Gate पर एक बहुत बड़ी स्मारक बनेगा, आजादी का अमृत महोत्सव मेमोरियल बनेगा, जो देश भर के पचहत्तर सौ ब्लॉक से यानी कि साढ़े छह लाख गांव से मिट्टी आएगी, तीस करोड़ घरों से, उसको वहां पे इस्तेमाल किया जाएगा ताकि देश में एकता एकजुटता की भावना को बनाए रखें, गुलामी की मानसिकता से मुक्ति पाएं, गौरवशाली इतिहास पे गर्व करें और हर नागरिक अपना कर्तव्य पालन करता हुआ विकसित भारत का निर्माण करे। आज उसी के चलते मैं अपने हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर संसदीय लोकसभा क्षेत्र में हरोली विधानसभा क्षेत्र में आज यहाँ पर हूँ। इससे पहले गगरेट में कार्यक्रम किया, उससे पहले फगवाड़ा में किया है, जालंधर में किया। तो ये अपने आप में देश भर में एक बहुत बड़े जोश के साथ लोग हाथ में तिरंगा झंडा लेकर हर घर से मिट्टी एकत्रित हो रही है और देश में अमृत कलश यात्राएं निकाली जा रही हैं। मैं सभी लोगों का।